हेलो फ्रेंड, कैसे हो? हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर गाइज हम कंपेयर करने वाले हैं Redmi Note 11s and Vivo T1 दोनों को। एंड गाइज एक चीज़ मैं पहले ही आपको बता देता हूँ, ये दोनों ही डिवाइसेस जैसे गाइज सेल में आते हैं, आने के बाद दोनों डिवाइसेस का आपको comparison, camera comparison and guys complete review इस चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा, Unboxing भी देखने को मिल जाएगी। तो सो प्लीज़ चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही दोनों डिवाइस को हम टेस्ट करेंगे, टेस्ट करने के बाद पता चलेगा कि रियल विनर कौन है। आज हम बात करेंगे स्पेसिफिकेशन के बेस पे। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर गाइस दोनों डिवाइसेस की बात की जाए डिस्प्ले की, तो यहाँ पर गाइस Redmi Note 11s के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है। ये गाइस सुपर एमोलेड स्क्रीन है एंड गाइस इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है, 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। वहीं पर गाइस बात की जाए वीवो की, तो वीवो के अंदर गाइस आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है वो मिलती है आईपीएस स्क्रीन और इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट दी गई है। नो डाउट गाइस जो आईपीएस स्क्रीन होती है वो भी इतनी ख़राब नहीं होती है, लेकिन गाइस एमोलेड एंड आईपीएस का डिफरेंट होता है, लेकिन इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट दी गई है। तो ये डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया होने वाली है, लेकिन आईपीएस है तो थोड़े से कलर आपको पंची कम दिखाई देंगे, लेकिन Note 11s के अंदर आपको कलर थोड़े पंची दिखाई देंगे एंड कलर कॉन्ट्रास्ट रेशियो जो है वो आपको बेहतर दिखाई देगा। उसके बाद गाइस दोनों डिवाइसेस की बात की जाए यहाँ पर बैटरी पार्ट्स की, तो गाइस दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, लेकिन वेकअप वीवो में ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि वीवो का जो ऑप्टिमाइजेशन है गाइस वो बेहतर होता है MIUI के कंपेरिजन में। उसके बाद दोनों के चार्जिंग की बात की जाए, Note 11s जो गाइस है इसके अंदर आपको 33 वोट का प्रो चार्जर देखने को मिलता है एंड गाइस इसके अंदर डुअल बैटरी का यूज़ किया गया तो ये फास्ट चार्ज होगा, बहुत जल्दी चार्ज होगा। वहीं पर वीवो की बात की जाए तो T1 के अंदर आपको 18 वोट का चार्जर देखने को मिलता है। गाइस चार्जिंग के मामले में जो Redmi Note 11s है वो आगे निकल जाता है। डिस्प्ले में ऑलमोस्ट हम बराबर मान सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर रिफ्रेश रेट में डाउनग्रेड है, तो वहीं पर Vivo T1 के अंदर आपको रिफ्रेश रेट बेहतर देखने को मिलती है। उसके बाद गाइस बात करते हैं मेन पार्ट की, दोनों डिवाइसेस के प्रोसेसर की। तो यहाँ पर गाइस जो ये जो डिवाइस है ना Redmi Note 11s, मैं कहता हूँ गाइस इसका जो प्रोसेसर वो उतना कैपेबल नहीं है, मतलब कि जो इसका जो प्रोसेसर है ये है गाइस MediaTek Helio G96 और ये जो प्रोसेसर है गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे आगे इसके कैमरा कंपैरिजन के पे ध्यान दूंगा तब आपको डिटेल में बताऊंगा। और वहीं पर गाइस बात करें गाइस दोनों डिवाइसेस के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर गाइस जो Redmi Note 11s जो डिवाइस है इसके अंदर आपको MediaTek का Helio G96 processor देखने को मिलता है गाइस। और इस प्रोसेसर के गाइस हम बात करें अंतुतु बेंचमार्क स्कोर की, तो ये 3,33,000 के आसपास अंतुतु बेंचमार्क स्कोर करता है। और एक चीज़ और गाइस, काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट था कि ये जो वीवो का T1 है ये ऑनलाइन सेगमेंट के लिए फ़ोन है, लेकिन गाइस मैंने आज इस बात को क्लियर किया, मैंने काफ़ी लोगों से जानकारी ली एंड जो वीवो के एंड जो ऑफलाइन रिटेलर्स होते हैं उनसे मैंने बात की कि क्या ये ऑफलाइन में आएगा, तो उन्होंने बोला जी हाँ ये ऑफलाइन में आएगा। मैंने बोला कि डिस्काउंट वगैरह की क्या स्कीम होने वाली है, तो उन्होंने बोला कि जो अदर वीवो के डिवाइसेस में डिस्काउंट की स्कीम होती है वही सेम स्कीम इसमें अप्लाई होगी, यानी कि जो दोनों की प्राइस है गाइस वो ऑलमोस्ट सेम आपको देखने को मिलेगी और डिस्काउंट भी इसको इसमें आपको ऑफलाइन में थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल सकता है। वहीं पर गाइस बात की जाए Vivo T1 के प्रोसेसर की, तो इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर देखने को मिलता है। ये जो प्रोसेसर है गाइस ये सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस है। इसका मतलब इसके अंदर आपको हीट कम देखने को मिलेगी, प्लस इसके अंदर गाइस आपको बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइस बात करते हैं मेन अपग्रेड एंड डाउनग्रेड की, वो है गाइस कैमराज के अंदर। Redmi Note 11s जो गाइस डिवाइस है इसके अंदर आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और साथ में 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल देखने को मिलता है और साथ में दो दो मेगापिक्सल मैक्रो एंड डेप्थ देखने को मिलता है। वहीं पर बात की जाए गाइस Vivo T1 की, तो इसके अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो देखने को मिलता है। यहाँ पर गाइज आप ऑन the specs देखोगे तो Redmi Note 11s के अंदर जो कैमरा है वो आपको बेहतर देखने को मिलता है, लेकिन गाइज जितना कैमरे के सेंसर या पिक्सल जितने बड़े होते हैं वैसा ही उसमें कैपेबल प्रोसेसर भी चाहिए। तो ये प्रोसेसर गाइज इतना कैपेबल नहीं है कि ये आपको अच्छी इमेजेस क्लिक करके दे। तो इन दोनों डिवाइसेस के यदि आप कैमरे को कंपेयर करोगे गाइज तो ऑलमोस्ट मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, इसके अंदर आपको बहुत ही नॉर्मल मेजर डिफरेंट देखने को मिलेगा। उतना जितना यहाँ पर मेगापिक्सल का गाइज डिफरेंट है उतनी कैमरा क्वालिटी के अंदर आपको डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। तो आप केवल 108 मेगापिक्सल देखकर डिवाइस को बाय मत कीजिएगा, क्योंकि उतना बड़ा यहाँ पर गाइज अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा। हमने almost Redmi Note Note 10 Pro Max जो उसके अंदर टेस्ट किया तो उतना बड़ा गाइज अपग्रेड देखने को आपको नहीं मिलेगा। और वहीं पर बात की जाए T1 की, तो इसके अंदर अल्ट्रा वाइड एंगल जो लेंस है वो मिस है। तो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के मामले में यहाँ पर Redmi Note 11s जो है वो बाजी मार देता है। उसके बाद सेल्फी कैमरे की बात की जाए, दोनों के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी सेम देखने को मिलती है। एंड गाइज बात की जाए प्रो एंड कॉन्स की, एंड लास्ट फाइनल बात की जाए कि कौन सा डिवाइस बेहतर है, तो गाइज मैं आपको बता दूं यहाँ पर प्रोसेसर के मामले में T1 guys बेहतर है और प्लस इसके अंदर आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो 5G का गाइज आपको पता है कि 2-3 महीने या आप ये मानकर चलिए कि जो 2022 है इसके एंड से पहले पहले गाइज सभी डिवाइसेस लगभग जो है 5G पूरे इंडिया के अंदर जो मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अंदर गाइज फ्यूचर है एक और इसके अंदर आपको 5G देखने को मिलता है। तो यदि आपको 5G device चाहिए तो आप जाइए Vivo T1 के अंदर, और यदि आपको 4G device चाहिए तो आप Note 11s की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपको थोड़ा सा कैमरा में अपग्रेड देखने को मिलता है, डिस्प्ले में अपग्रेड देखने को मिलता है। तो यदि आपको एक 5G smartphone चाहिए तो आप T1 की तरफ जाइए। डिज़ाइन दोनों डिवाइसेस का लगभग गाइज सेम है, मतलब कि दोनों का डिवाइस जो है वो बहुत ही बेहतर डिज़ाइन है दोनों ही डिवाइसेस का। लेकिन गाइज Vivo T1 काफ़ी मामलों में बाजी मार लेता है और वो है सबसे बड़ा तो 5G वाला, क्योंकि 5G आज का। उसके बाद गाइज बात की जाए प्रोसेसर की, तो यहाँ पर गाइज इसके जो प्रोसेसर का अंततः बेंचमार्क स्कोर है ये 4 लाख प्लस आता है। तो इसका मतलब आपको जो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेगी Vivo T1 के अंदर। तो यदि गाइज आपको एक बेहतर प्रोसेसर चाहिए, आपको एक 5G device चाहिए और यदि आप वीवो के फ़ैन हैं तो आप जाइए T1 की तरफ। उसके बाद गाइस थोड़ा सा डाउनग्रेड है T1 के अंदर, क्योंकि वीवो पता नहीं इस चीज़ को यार कब सुधारेगा। यहाँ पर गाइस वीवो वाले क्या करें, अभी तक इस डिवाइस के अंदर भाई वी कट वाली नोच प्रोवाइड करवा रहे, क्या सेंस बनता है यार। सोलह सत्रह हज़ार का आप डिवाइस लॉन्च लॉन्च करियो बीस के अंडर का, उसके अंदर भी नोच है, तीस हज़ार में भी नोच है, चालीस हज़ार का डिवाइस है उसमें भी नोच है। ये नोच वाला फंडा ना, इसका मतलब मुझे सबसे ज़्यादा बेकार लगा। तो यदि आपको पंचोल चाहिए तो Note 11s की तरफ जाइए। आपको बेहतर अपडेट चाहिए, मान लीजिए कि आपको बेहतर फीचर चाहिए तो आप Note 11s की तरफ जाइए, क्योंकि MIUI में बग होते हैं लेकिन फीचर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। लेटेस्ट UI चाहिए तो आप इसकी तरफ जाइए, दोनों में लेटेस्ट UI है लेकिन MIUI के अंदर आपको फीचर्स ज़्यादा मिलती है। ये था गाइस दोनों का कंपैरिजन। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए।